एस वीडियो में हम सापोटेंड रिजिस्टन्स के बारे में बात करेंगे इंको जनना बहुत जुरूर है इनके बिना प्राइस एकसन को समझ नहीं पाएंगे और अच्छे से प्राइस फॉकस्टिंग नहीं कर पाएंगे तो सबसे पहले आम देखेंगे सापोटेंड प्रिवेस देख प्राइज कहां पर है लो कहां पर है तो उस सारे पॉइंट को माप करते हुए हमको मिलता है सापोर डेस्टन्स कैसे मिलेगा वह हम इस फीडियो में जानने वाला है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि what is support and resistance and how can you mark on the chart उसके बाद हम देखेंगे उस support and resistance की breakout and breakdown पे हमको कैसे entry लेना है हमको कैसे react करना है हम entry कैसे ले सकते हैं तो सबसे पहले यह जानेंगे अगर आप beginner है breakout and breakdown होता क्या है ठीक है के बाद हम entry कैसे ले बैंक निफ्टी के 5-minute chart को open करके मैं आपको दिखाने वाला हूं तो वीडियो के साथ बने रहे हैं देखेंगे अगर आप beginner से टेक्निकल एनसे शिखना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे इस चैनल की प्लेलिस्ट पर आ जाई है सबसे पहले सब्सक्राइब कर देख सकते हैं तो आईए इस वीडियो में हम देखेंगे सब्सक्राइब कर रहे हैं और यहां पर इस टॉक है आगर यह इस तरह लाइक तस उपर की तरब जाके इस लेवल को टाच करते हैं हीट करते हैं तो इस इस दर रिजिस्टेंस कि नीची से अप्रोच कर रहें इस लाइन को अगर इस स्टॉक्स होना स्टाट हो और इस लेवल में उपर से अप्रोच करें है और बिल्कुल रूप में रिजिस्टेंस लेगा यह फ्लॉर रेसिस्ट करेगा बॉल को उपूर में जाने के लिए नहीं पाएंगे को को ऑपर से कि सिंपोर इस और से किसी इंपरूटन फीर डियों को आप्रूज कर रहा है तो उस जटों को कहते हैं साफिट जो मैंने एक्जम्टल बताया कि अगर किसी बौल को ड्रॉप कर आते हो तो simple floor से support लेते हैं रोप resistance लेते हैं क्योंकि रूप जो है बाल नीची से अप्रोच करते हैं and support point में अपर से approach करते हैं so that is support and resistance simple language से so यहां पर मैं एक definition बताना चाहोगा support is the level at which demand is strong enough to stop the stroke from falling any further यहां पर इनिशेटीव बाइयर्स ने एंट्री ली और उसके बाद प्राइस को आप जाने पर रोग दिया this is the resistance okay so resistance is the level at which supply is strong enough to stop the stock from moving higher उपूर जाने से रोग दिया इस लेवल को that's why this is resistance तो यहां तो आपको समझ में आगे होंगे की what is support and what is resistance तो definition आपने जान लिया अब हम देखेंगे identify support and resistance zone in the chart तो सबसे पहले जो important point में mark करता हूं वो है 15 minute का swing low and swing high right so यहां पर 15 minute पर आपको जाना है and अभी price यहां पर है तो सबसे nearest to swing low है वो मैं यहां पर mark कर देता हूं 15 minute like this यहां पर मैं mark कर देता हूं this is the support right यह एक तरह की support 15 minute का swing low क्योंकि यहां से price fall होने के बाद upside moment दिया था this is the 15 minute swing low और previous day low भी है अभी मैं support resistance दो ड्रॉप कर रहा हूं according swing low and swing high 15 minute and one day time frame में so 50 minute time frame में एक support है एक swing low है right यह support इस लिए बोल रहा हूं क्योंकि price अगार इस level को approach करे तो upside से करेगा तो that's why this is support okay and यहां पर resistance यह मैं ने मांक कर देता हूं one day पे then one day time frame में भी mark करता हूं swing high and swing low कोंसा this is the swing low यहां तो रहाएगा one day time frame में यह देख सकते हैं one day time frame में मने मांक कर दिया 38600 and swing high would be like this yeah so this lines are resistance because current market prices here and this two lines are support okay आप इसके एक लाइन में भी ड्रॉ कर सकते हैं otherwise इस तरह भी आप ड्रॉ कर सकते हैं एक जोन के सबसें तो यहां तो कपको समझ में आ गया swing low and swing high को दिखते हुए सापोट रेस्टेंस कैसे ड्रॉ करना है before market open okay now second option है guys सापोटे रेस्टेंस ड्रॉ करने की ओ है सिप्या सेंटरल पीवोट रेंज देखिए अगर पीवोट पॉइंट्स के बारे में आपको पता नहीं है तो उनके बारे में भी वीडियो आपको मिल जागा हमारे चैनल में आभी जो मैं आपको दिखाऊंगा कि सेंटरल पीवोट को कैसे आप चार्ट में लेके आए सिंपिल इंडिकेटर में जाईए सिप्या बाइक केजिए करके एक इंडिकेटर है आपको मिल जाएगा लाइक दस और अल्रेडी मैं यहां पे एड कर चुका हूं और इस सेंटरल पीवोट को फाइम मिनिट पे मैं इस्तिमाल क कर दो तो यह देख सकतें दिशिश दसीप आसो अगेर प्राइस उपर से अप्रोच कर रहा है और नेचे अगर आप्रोच कर रहा है दिश हेर resisting तो इस 사रा फिपोट की यहां पर और यहां पर जो लाइन आप देख सकते हैं सापोर्ट वान सापोर्ट करता हूं अगर प्राइस उपर से अप्रोच कर रहा है सापोर्ट नीची से अप्रोच कर रहा है तो रिजिस्टेंस यहां पर भी आप देख सकते हैं और यहां पर भी आप देख सकते हैं यह एक लाइन था प्रिवेस डे की लो है तो एस दोनों लाइन भी चाट के उपर मांक होना चाहिए नेक्स दिन ट्रेड करने के लिए यहां पर यहां पर यहां पर इंपोर्टेंस लाइन्स मैंने मांक कर चुका हूं उन टाइम फ्रेम में स्विंग है यह लों अगर इसको रिनेम करना है इस तरह नेम लिखना है तो स्विंग लो डेली टाइम फ्रेम इस तरह नेम भी देश कर सकते हूं तो प्राइस निचे से अप्रोच कर रहे सब्सक्राइब तो रिस्टन्स ओके जिसके तुरू आप इसे पुछ पॉइंट्स मिले प्रीवियस आपको श्विंग लो देखना है कि इस प्राइस ने अपसाइड मोंबंट देखने को मिला था फिर प्राइस देखे इस स्विंग लो पे आया और यहां से फिर से सापोट लेकर उचल देखने को मिला इस दोनों लाइन्स को ड्रो करते हुए एक्स्टेंड कर देना थाट टाइम आगर इस तरह की पैटन्स बने कि यहां पर प्राइस आये और उसके बाद सापोड ली और यहां पर एक प्राइस द्पेन चलाए जया से की यह यहां पर एंट्री ले सकते हो यहां पर अकुझा लाइश बाना सकते हो यहां पर फेल्फ इस लाइन से क्योंकि मार्केट एक बार यहां से बाउंस ले थे फिर नेक्स टाइम जैसे इसने किया तो आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हो फिर देखें यहां पर फिर उचल दिया जो तो नाइन होते जहां पी पर देखने को मिलते हैं हट टाइम ऐसे नहीं होते ब्रीच हो जाते अगर निच्छ बन जाएगा और निचे से अप्रोच करेगा यह होता है सापुर्ट एस रिस्टैन्स भी यहां पे इस पॉइंट में देखने को मिला उपर नहीं जा पाया फिर फॉल फिस से इस लेवल को भी टेस्ट किया फिर फॉल फिर दूबरा टेस्ट किया यह जो टॉप आप देख सके टॉप को करके एक लाइन से जुड़ने की कोसिस करें तो इस तरह प्रेस्टेंस राइन भी ड्रॉव कर सकते हो चाट जैसे कि यहां पर एक एक्जांपल लेखे इस टॉप आप यहां पर क्या करेंगे पहले क्योंकि आभी प्राइस प्रीविया स्विंग लो के आसपास है कि जिस पॉइंट से प्राइस उपर की दरफ गया था टेक्निकल एंसिस का जो एक्ट्राइस नहीं को देखते हुए आ इस टूर रिपीट इट्सेल प्राइस सेम मुख दोहराते हैं तो इस पॉइंट पर बाइंग अपॉट्चुनेटी फाइंड आउट करना चाहिए इंस्टेड आप सेलिंग तो देखिए फिस से यहां पर बाइंग नेखने को मिला लेकिन नेक्स टाइम क्या हुआ ऐसा नह पर आया कुछ लोग यहां पर इंट्री नहीं कर पाथ वो लोग सोच रहा है एक बार यहां पर आने दीजिए इस पॉइंट प्राइस जोन पर तो फीसे में एंट्री ले लोगो उसका जो रिटेलर सेना उसका इसा है लेकिन इसा ना हो पाया इंस्टेंट ब्रेकडाउन हो हो जाते हैं क्योंकि मालिगे कुछ बैड निवसे स्टॉक को लेकर कुछ मैनेजमेंट में मिसगाइड हुआ है कुछ बैड रिपोर्ट रिजल्ट एनॉंस किया या फिर कुछ इवेंट्स का इंपक्ट हो सकता है जिसके कारण इस सापोर्ट को ब्रिच कर दिया जैसे ब्रि रिजिस्टेंस में अब मैं आपको बताऊंगा एगा फिर फिर साइकोलोजी कि इनको ब्रेक हो जाने के बाद कुछ लोग नया एंट्री भी लेंगे शौट सेल भी करेंगे कुछ लोगों का यहां पर इस्टॉप लॉस होगे और जैसे ब्रिच करेगा इस इस इस्टॉप देखने को मिलेगा क्योंकि उसका लॉंग पोजिसेंस था अभी स्कैर उपर है बाइस सेलिंग तो अभी जिन्हों नहीं बना पाया और जैसे इस लाइन के असपास आया तो फिर से इन्होंने एंट्री लेली सौट कर दी प्राइस में सप्लाई देखने को मिला और फॉट को परीस आओ में आप को बताया कर प्राइस ताब सोटाइक वे रिशिस्टेंस कैसे बन गया तो अब बटार हो यह दो कि ब्रेज़ान के तृटि हो जाते हैं क्यों हो कि यह आच्छा का सा इस जो एक proposed training बढ़λα में चाहरो रिजर्ट एमनेंस किये हैं मैंगेंटमेंट पे कुछ नया प्लैन स्टाट करने जा रहा है एसे कुछ निउस के करण यहां पर धितन्स ब्रेच हो जाते हैं रेस्टंस ब्रीच मतलब प्रिभीएस जो प्राइस पॉच्ट यहां पर बार वार कर चुकत रहा था उस लेवल को का जो है और इस लीयूं को प्राइस कर चुकत तो आप इस एंपोर्टेट जोन के उपड़ करेंगे कुछ लोग करके बैठा था उन लोगों का बिल्कुल यहां पर इस पॉइंट पर अगर मार्केट किसी भी तरह इस लेवल को ब्रेट कर दें इस लेवल को तो मैं बाई करके पोजिशन को स्केर अप करने के लिए यहां पर आपसाइड मुंमें देखनों को मिला एक प ब्रीच किया तो नया जो ट्रेडर है जो लोग बैठे थे लॉग पोजिशन बनाऊंगा इस लेवल को जैसे ब्रेक करेगा तो यहां पर लॉंग करूंगा तो ओ लोग भी यहां पर एंट्री ले लिया और स्टॉप लॉस प्लास निव एंट्री तो इस टॉप को अपसाइ एक बार इस भाव पर मिल जाए इंडेक्स तो यहां पर प्राइज में में बना लोगा जैसे इस लेवल को टेस्ट की तो यहां पर डिमांड देखने को मिला और जो रिजिस्टेंस था इस पर लेकर अच्छा गासा अपसाइड में देखने तो इस तरह की पॉइंट में अगर कुछ price action patterns मिल जाए like this hammer hammer अगर यहां पर देखने को मिले यहां पर इस तरह ड्राइग ओन फ्लाइट डोजी देखने को मिले यहां पर पुलिस इंगल्फिंग पैटर्स देखने को मिले तो यहां पर एंट्री कर सकते हो चोटा इस्टा पलाज जास्ट यहां पर रखके लॉ and signaling a potential upward trend traders often view breakouts as a buying opportunity as they indicate the stock is likely to continue rising in price किसी भी तरह अगर यह resistance level की breakout हो जाते है breakout मतलब इसके resistance से उपर trade करना start करे तो एक buying opportunity यह find out कर सकते हो तो इस level की bridge करने को कहते है यह breakout अगर resistance level की breakout हो जाते है on the other hand breakdown किसे कहते है breakdown occurs when the price of an asset falls below the support line support line में demand होते है right demand में price को drag करके buyer उपूर की तरह ले जाते है किसी भी तरह किसी stock का price उस support के नीचे आ जाते है उसको कहते है breakdown तो अगर ऐसा होते हैं तो signal लेते हैं potential downward trend traders open view breakdown शासे selling opportunity as they indicate the stock is likely to continue falling in price अगर किसी भी तरह support breach हो जाते हैं this was the support important तो अभी हम यहां पे sell करने की opportunity find out करेंगी छोड़ा से स्टाव लोग जास इस resistance की उपर क्यूंकि support breach हो चुका है तो इसको कहते है breakdown और जब इस तरह resistance ब्रीच हो जाते है इस टॉक रेस्टेंस को ब्रेक करके उपूर की तरफ ट्रेड करने स्टेट करते है उसको कहते है breakout breakout and breakdown किसे कहते है वह आपको पता चला यहां पे हमने mark करके रखा जैसे कि एग इंपोर्टेंट जोन था ठीक है करने लगा तो यह breakdown हो गया अगर यहां पर मैं आपको दिखा हूं यह 17 मार्च का चार्ट है market open यहां पर हुआ open होते ही यहां पर एक support था क्योंकि एक इंपोर्टेंट लेवेल्स है जो मैंने आपको सिखाया कि यह यह पर प्रश्य टीया हाई यहां पर देख़े मट्छ करइख ब्रिल्याय दो गीजन करबीक डाउन और सब्सक्राइब नहीं यह देख़े सब्सस्क्राइब करण करये अगले सब्सक्राइब पो Ouais पर इन्टरी ले सकते थे परेंटी लेकर टार्गेट बिल्कुलेश सापोर्ट से पहले होना चाहिए 1-2 रिस्क एंटरी बन सकता था तो सब से पहला कंडीश्यन्स कहां पर आपको सापोर्ट है रिस्टेंस से करना है तो यह 17 मार्च का एक support था, bridge किया, फिर retest किया, इस level के आपको entry लेना है, जो भी आपका stop loss, stop loss basically ये resistance के उपर रखना है, जितने point का stop loss हो रहे है, उससे double up का target होना चाहिए, और target से पहले कोई support नहीं आना चाहिए, ऐसे price देखते हैं, तो यहाँ पे देखी 1 is to 2 risk and reward मिल रहे हैं, support से पहले, जो 1 is to 2, 25 point अगर हमा stop loss है, so 50 point का target होना चाहिए, जो कि यहाँ पे मिला, so that's why यहाँ पे आप जो support था, उनकी breakdown पे entry ले सकते थे, तो breakout and breakdown होता कि आप कैसे आपको trade लेना है, ओभी मैने आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं, फिर से आप यहाँ पे देख सकते है, stock 16 March का candle है, और यहाँ पे price fall देखने को मिल रहा था, यहाँ पे उफेन हो, इसके बाद fall और यहाँ तो काया, फिर से यहाँ पे support लेकर यहाँ तक moment दे दिया, और यहाँ पे देखे, एक important resistance था, ठीक है, trend भी डाउन है, और यह upside moment दी, और this is important zone CPR था, right, CPR में एक price action मना, जो की bearish engulfing patterns, bearish engulfing patterns कीते कहते हैं, देखे, previous episode में इस सरे patterns के बारे में discuss की, hammer engulfing, dragon flag, davis stone, doji के बारे में भी, तो वीडियो आप जुरूर देख लेजे, resistance में, इस तरह की price action pattern मिला, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे एंट्री हो सकता है, stop loss basically scandal के हाई की ओपर होगा, यहाँ पे आप support कर सकते हो, यह एक important resistance है, और resistance के असपास अगर इस तरह की patterns मिले, very singulping pattern, इस मिले, तो यहाँ पे एंट्री कर सकते हो, entry पे एक condition है, कि हमारा जो target है, target किसी भी support से पहले आना चाहिए, support यहाँ पे है, previous day low, और यहाँ पे आप entry ले रहे है, अगर हमारा, यहाँ पे stop loss 20 point है, तो 40 point का target य नहीं लेंगे, हमें सार रिस्क एंड रिवार्ड वान इस्टू मान के चलिएगा, okay, तो सावाट है, resistance में आ रहा है, so guys, that's all for the video, इस वीडियो में हमने देखा कि चार्ट के उपर important zone को कैसे mark करते है, zone mark करने के बाद, daily and 50 minute time frame में swing high and low को mark करने है, और mark करने के बाद, कौन सा जोन, support है, कौन सा जोन, resistance है, हमने देखा, किसी इस्टोक अगर उपूर से approach कर रहा है, किस लायन को support, और नीचे से अगर approach कर रहा है, तो resistance, okay, support resistance होता किया है, और कैसे mark करने, identify करने, चाट के उपर, हमने देखा, उसके बाद, उस support and resistance की breakout and breakdown किसे कहते है, हमने जाना, and breakout and breakdown प definitely इसके बारे में बात होंगे, फिर भी मैं इस चीज़े एक बताना चाहूँगा, देखे, entry, basically support and resistance की breakout पे नहीं लेना है, या breakdown पे नहीं लेना है, breakout या breakdown करने के बाद, फिर जब इस line को retweist करे, तो आपको entry लेना चाहिए, जैसे कि मैं यहाँपे दिखाना चाहूँगा, द जो impatient लोग होते हैं, वो लोग यहाँपे entry लेते हैं, आपको क्या करना, patiently, ठीक है, इस line को कब, फिर रिटेस्ट में, अगर कुछ ब्यारीस कंडल्स बन जाए, ब्यारीस पैटल्स मतलब, माल लीजी कि यहाँपे ग्रेविस्टोन डोजी बन गया, ब्यारीस इंगल्फिंग बन गया, यहाँ रिट कंडल, और उसके बाद ग्रीन कंडल, ब्यारीस इंगल्फिंग बन गया, यहाँ फिर शूटिंग इस्टा जैसे कंडल्स बना, लाइक तेस, तो आपको क्या करना है, इस point पे entry लेना है, इस stop loss इसके उपर रखना है, अच्छाँ अच्छाँ डाउन स बताया गया है, आप देख लिए, as well as, इस resistance में, अगर breakout हो जाते हैं, तो आपको यहाँ पर entry नहीं लेना है, अगर entry ले भी रहे हो, तो छोटा सा quantity लेजे, हाप से भी कम quantity लेजे, ताकि आप बाद में entry ले पाए, तो यहाँ पर entry नहीं लेना है, आपको integer करना है, इस level को द यहाँ पे positive patterns मने, bullish pattern मने, जैसे कि हमार patterns मन जाए, यहाँ पे ग्रेविस्टोन डोजी patterns मन जाए, यहाँ पे bullish engulfing pattern मने, यहाँ यहाँ पे एक morning star pattern मने, तब जाके आप यहाँ पे entry ले सकते हो, तो इस आई होप आपके वीडियो समझ में आए होंगे, थोड़ा लंबा हो चु कर सकते हों, link आपको इस वीडियो की description मिल जाएगा, thank you, thanks for watching, मिलते हैं next session में.